नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 भारतवर्ष का डिजिटल प्लाटफॉर्म और आपके साथ मैं हूँ प्रगतीद विवेदी मोबाइल फोन हम सब की जिंदगी का एहम हिस्सा है आपके अपनों के नमबर से लेकर आपका बैंक अकाउंट तक सब आपके फोन से ही चलता है थोड़ी देर के लिए फोन का बंध होना भी ऐसा लगता है कि मानों आप दुनिया से डिसकनेक्ट हो गए हूँ आप ज़रा सोचिए ऐसे में अगर आपका मोबाइल चोरी हो जाए या फिर गलती से खो जाए तो आप क्या करेंगे आज मैं आपको अपने इस Tech Tricks वीडियो में बताऊंगी कि कैसे आप आसानी से अपने खोई हुए फोन को ढूणने की कोशिश कर सकते हैं इतना ही नहीं अगर आप ये जरूरी टिप्स अपनाएंगे तो आपके फोन और उसमें मौजूद डेटा का कोई भी मिस्यूज नहीं कर पाएगा तो चलिए शुरू करते हैं अपने फोन और उसमें मौजूद डेटा को सेफ रखने के लिए सबसे पहले पासकोट और फिंगर प्रिंट ऑथिंटिकेशन को आउन रखें जिससे कोई भी आसानी से आपका फोन अनलॉक ना कर पाए हो सके तो फेशल रेक्निशन आप्शन का इस्तेमाल ना करें क्यूंकि इसे आसानी से डिसेबल किया जा सकता है दूसरा Find My Device या फिर Find My Phone एक ऐसा ओप्शन है जो आपका फोन ढूणने में आपकी मदद करेगा किसी भी फोन को शुरू करने और Play Store एक्सेस करने के लिए जीमेल और Google डीटेल्स देना जरूरी होता है जो कि हम सब देते हैं फोन सेट अप करते हुए आप सेटिंग्स में जाए और Security and Location आप्शन में जाकर Google के Find My Device आप्शन को आउन कर दे इससे ये फायदा होगा कि फोन खोने या चोरी होने के बाद भी आप अपने फोन को आसानी से ढूण सकते हैं लेकिन सबसे जरूरी बात Mobile phone चोरी होने या खोने पर सबसे पहले आपको Police Station में एक F.I.R. दर्च करानी चाहिए Mobile चोरी की रिपोर्ट आप offline या online दोनों तरह से दर्च करा सकते हैं शिकायत दर्च कराने के बाद F.I.R. की copy और complaint number लेना बिलकुल न भूले अगर आप चाहते हैं कि कोई आपके फोन में मौजूद डेटा का मिस्यूज न कर सके तो इसके लिए आप इसे ब्लॉग भी कर सकते हैं कैसे होगा ब्लॉग ये भी समझे फोन को ब्लॉग करने के लिए Central Equipment Identity Register यानि की CEIR की website CEIR.gov.in पर जाए CEIR के पास देश के हर मोबाइल फोन का डेटा जैसे की फोन मौडल, SIM और IMEI नमबर मौजूद रहता है जिसके मदद से चोरी हुए मोबाइल को आसानी से खोजा जाता है साथ ही मोबाइल को ब्लॉग और अनलॉक किया जा सकता है CEIR.gov.in पर क्लिक करने पर आपको तीन ओप्शन ब्लॉक श्लाश लॉस्ट मोबाइल चेक रिक्वेस्ट स्टेटस और अन ब्लॉक फाउंड मोबाइल दिखाई देगे इसके बाद चोरी हुए फोन को ब्लॉक करने के लिए स्टोलन श्लाश लॉस्ट मोबाइल यानि कि आपका फोन खो गया है या फिर किसी ने चुरा लिया है उप्शन पर क्लिक करना होगा इसके बाद एक पेज खुलेगा जिसमें आपको अपने मोबाइल की डीटेल्स देनी होगी हाँ, फोन मिल जाने की कंडिशन में आपको यहाँ ही एक option मिलेगा Unblock Found Mobile का, जहां से फोन को Unblock कराकर आप उसे फिर से इस्तिमाल कर सकते हैं तो देखा आपने कि कितना आसान है अपने फोन को सेफ रखना आपको कैसा लगा हमारा वीडियो हमें comment section में बताएं साथ ही technology से जुड़ी अगर आपकी कोई problem है तो वो भी आप हमें comment box में जाकर बता सकते हैं हम अगले वीडियो में आपकी उस problem को दूर करने की कोशिश करेंगे बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम ख़बरों के लिए देखते रहें TV9 भारत वर्ष नमस्कार